Hello everyone, I am Sarita Srivastava from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan. Now I am going to teach Hindi standard fourth. Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। बच्चों, आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से आपके पाठ्य पुस्तक मकरंद से पाठ आठ, जिसका शीर्षक है जंगल जंगल बात चली है, पढ़ाने जा रही हूँ। यह कहानी पर्यावरण पर आधारित है। बच्चों, जैसा कि शीर्षक है जंगल जंगल बात चली है, यह इस तरह का के, के शीर्षक पर आधारित आपने टीवी पर एक कार्टून फ़िल्म ज़रूर देखी होगी जो बच्चों के लिए था, जिसमें एक मोगली नाम का बच्चा था जो जंगल में रह के जानवरों के बीच पलता बढ़ता है और उसी की तरह वह व्यवहार करता है। गाना भी आपने उसका सुना होगा, जंगल जंगल बात चली है, जंगल जंगल बात चली है, पता चली है, पता चला है, अरे चड्ढी पहन के फूल खिला है, फूल खिला है। तो बच्चों, आज हम यह कहानी जो है वह जंगल बुक से लिया गया है और इसके लेखक हैं रुडयार्ड किपलिंग। तो बच्चों, आओ हम आज इस पाठ को पढ़ते हैं। चंपा राज्य में एक घना जंगल था। उसमें साल, सागौन, देवदार, शीशम और बरगद के वृक्ष थे। घनी झाड़ियों और छोटे छोटे पौधों से जंगल सदा हरा भरा रहता था। जंगल में एक नदी बहती थी। उसका कलकल बहता जल मन को बहुत सुहाता था। उसमें तैरती इठलाती मछलियाँ आनंद से उछल कूद मचाती थीं। वहाँ तरह तरह के जंगली जानवर दिन भर अटखेलियाँ करते रहते थे। रंग बिरंगे फूलों पर मंडराती तितलियाँ और मीठे स्वर में गाते सभी पक्षी सभी का मन मोह लेते थे। बच्चों, जंगल में चारों तरफ़ सुख ही सुख था। वहाँ के पेड़ भी हँसी खुशी से जीवन बिता रहे थे। पर एक दिन उनके जीवन में भूचाल आ गया। कुछ आदमी जंगल में आए और पेड़ों को कुल्हाड़ी से काटने लगे। जैसे ही किसी पेड़ पर कुल्हाड़ी पड़ती, वैसे ही वह दर्द से चीख उठता। बच्चों, आप जानते हो कि पेड़ पौधे भी सजीव प्राणी में आते हैं, तो आसपास के पेड़ सहम जाते थे। फिर तो हर दिन ऐसा होने लगा, आदमी आते और पेड़ों को बेरहमी से काट कर ले जाते। वहाँ खड़े बाकी बचे पेड़ अपने भाइयों की मौत पर दुख मनाते। उन्हें न खाना अच्छा लगता न पीना। धीरे धीरे वे कमज़ोर होते जा रहे थे। उनके पत्ते भी पीले पड़ने लगे थे। बच्चों, एक दिन पेड़ के, पेड़ ने बरगद के बूढ़े पेड़ से पूछा, दादा, क्या हमें भी ये निर्दयी एक दिन काट कर ले जाएँगे? निर्दयी का मतलब होता है बच्चों जिसमें दया नहीं हो। तो एक पेड़ बूढ़े बरगद के पेड़ से पूछता है कि दादा, क्या ये निर्दयी लोग हमें भी काट कर ले जाएँगे? बरगद ने अपनी जटाएँ हिलाते हुए कहा, हाँ बेटा, ये लोग एक दिन हम, हमें भी मार डालेंगे। छोटा पेड़ सोचते हुए बोला, पर दादा, मैंने तो सुना है कि पेड़ों के काटने पर सरकार ने रोक लगा दी है। अब बरगद के दुखी, बरगद ने दुखी स्वर में कहा, तू ठीक कहता है बेटा, पर ये लोग पैसा कमाने की होड़ में इतने अंधे हो चुके हैं कि कभी चोरी छिपे तो कभी सरकारी कर्मचारियों की मिली भगत से पेड़ों को काटने में जरा भी नहीं चूकते हैं। पेड़, छोटा पेड़ कहता है बच्चों कि हाँ दादा, मैंने देखा था कल वो बड़ी बड़ी मूछों वाला, लाल लाल आंखों वाला जो आदमी था, वही छांट छांट कर हमारे भाइयों को कटवा रहा था। छोटे पेड़ यह डरते डरते अपने बड़े पेड़ यानी बरगद, बूढ़े बरगद से कह रहा था। बरगद का पेड़ कहता है बच्चों कि बेटा, वह ठेकेदार था, वह अपने आदमियों को साथ लेकर आया था। तभी साल का एक छोटा सा, साल वृक्ष का नाम है बच्चों, एक तरह का पेड़ होता है, जैसे बरगद है, आम है, शीशम है, उसी तरह से साल का भी एक वृक्ष होता है। तो साल का एक छोटा सा पेड़ बोला कि दादा, कल तो वह बाल बाल बच गया, वरना कल जब उसने शीशम चाचा को कटवाया था तो वे धड़ाम से उसके ऊपर ही गिर पड़ते, कचूमर निकल जाता उसका। छोटे पेड़ ने तपाक से, तपाक से का मतलब होता है बच्चों झट से, बोला कि अच्छा अच्छा रहता वो मर जाता, कम से कम आज तो उसके आदमी जंगल में आने की हिम्मत ही नहीं करते। ना जाने कब मनुष्य को अक्ल आएगी, न जाने कब वह प्रकृति से प्रेम करना सीखेगा। दूसरे पेड़ ने उसे समझाया। बच्चों, बरगद दादा कहते हैं कि बेटा, अपने बुरे कर्मों का फल जल्दी ही मनुष्य को भोगना पड़ेगा और एक दिन मनुष्य भी खत्म हो जाएगा। छोटे पेड़ ने बरगद से पूछा कि दादा, मैंने तो सुना है कि पेड़ मनुष्य के मित्र होते हैं। तो बरगद कह, बरगद दादा कहते हैं कि हाँ बेटा, हम मनुष्य के सच्चे मित्र हैं, हम उससे कुछ नहीं लेते, उसे जीवन भर सिर्फ देते ही हैं। बच्चों, आप जानते हो कि वह पेड़ हमारे लिए जीवनदायिनी है, पेड़ से ही हमें ऑक्सीजन मिलता है जिससे हम सांस लेते हैं और जीवित रहते हैं।
अब छोटा पेड़ पूछता है बच्चों कि वह कैसे दादा? तो बरगद उसे समझाता है कि बेटा, कहाँ तक गिनाऊं कि हम इन मनुष्यों पर क्या क्या उपकार करते हैं। क्या तुम जानते हो कि वर्षा भी हम ही करवाते हैं? वर्षा ऋतु में तुम चारों ओर जल ही जल देखते हो, वह पेड़ों के कारण ही होता है बच्चों। अब पेड़ आश्चर्य में बोला कि अच्छा दादा आगे बरगद कह, बरगद दाता बताते हैं कि बेटा हम गंदी हवा जिसे मनुष्य कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं अपने अंदर खींच लेते हैं और बदले में शुद्ध हवा यानी ऑक्सीजन देते हैं। इस ऑक्सीजन को ही सांस के द्वारा मनुष्य लेकर मनुष्य जीवित रहता है। तभी साल का पेड़ कहने लगा, एक बात मुझे भी पता है दादा, वो यह कि हमारी पत्तियाँ सूरज की रोशनी में तरह तरह के खाद्य पदार्थ यानी कि खाने योग्य, खाद्य पदार्थ का मतलब क्या होता है बच्चों? खाने योग्य, जैसे फल फूल आदि बनाती हैं। बरगद बोला, बेटा हम मनुष्य को तरह तरह की दवाइयाँ भी देते हैं। हमारे आसपास अनेक जड़ी बूटियाँ पैदा होती हैं जिनसे दवाइयाँ बनती हैं। जंगलों में गोंद, रबर और कागज बनाने वाली लकड़ियाँ भी मिलती हैं। तो आ, उसके बाद बच्चों पेड़ कहता है कि हमसे तो मसाले भी मनुष्य को मिलते हैं। मसालों में दालचीनी, तेजपात जैसे मसाले जंगलों से ही तो प्राप्त होते हैं बच्चों। और पेड़ पर ही जानवरों और पक्षियों का घर भी होता है और पेड़ से ही हमारी धरती भी सुंदर लगती है। हमारे बिना यानी कि पेड़ के बिना हम मनुष्य जीवित ही नहीं रह सकते हैं बच्चों। अब साल का पेड़ कहता है कि मनुष्य की समझ में यह बात क्यों नहीं आती है और हमें वह मारे नहीं, हमारी वह रक्षा करे। लेकिन हम मनुष्य तो अज्ञानी हैं, निर्दयी हैं, पेड़ को काट कर अपनी सुख सुविधाओं का उपभोग करते हैं। बरगद के पेड़ ने शांत स्वर में कहा बच्चों कि अब यह बात कुछ मनुष्यों की समझ में आने लगी है। उन्हें पता चल गया है कि जंगलों को काटने से वर्षा कम होने लगी है, पर्यावरण गंदा होने लगा है, पशु पक्षियों के जीवन के लिए खतरा बढ़ गया है। पर जब तक यह बात बच्चों हम सभी को समझ में नहीं आएगी तब तक न तो हमारी न तो हम लोग पेड़ों की हत्या करने से को रोक सकेंगे और न ही हम मनुष्य के कल्याण को के बारे में सोच सकेंगे। अब मनुष्य को समझना होगा, यानी कि बच्चों हम लोगों को समझना होगा कि जंगल, पशु पक्षी, नदी, पहाड़ सभी उसके जीवन से यानी कि पेड़ों के जीवन से जुड़े हुए हैं। इनकी हानि हम सभी के लिए खतरे की घंटी है। इस हानि से उसका भी सर्वनाश हो सकता है, सब कुछ खत्म हो सकता है बच्चों। इसलिए हमें पेड़ों की रक्षा करनी चाहिए। पेड़ हमारे लिए बहुत उपयोगी हैं। पेड़ों से ही हमें फल, फूल, लकड़ियाँ, सब्जियाँ, लकड़ियाँ, गोंद, रबड़, कागज, मसाले इत्यादि प्राप्त होते हैं। जीने के शुद्ध हवा, प्रदूषण को मिटाना, मिटाने की क्षमता, सब कुछ पेड़ों के ही पास है। इसलिए बच्चों, हमें अगर अपने पर्यावरण को बचाना है तो हमें पेड़ों को बचाना होगा, क्योंकि <clears throat> कहते हैं ना कि आओ पर्यावरण बचाएं, सभी का जीवन बेहतर बनाएं। धन्यवाद।